हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम जानेंगे states of matter के बारे में। अगर आप states of matter के बारे में नहीं जानते तो मैं बता दूं, मैं आपको seven states of matter के बारे में बताने वाला हूं। और अगर आप जानते हैं सेवन स्टेट्स कौन सी है मैटर की तो आप वीडियो स्किप कर सकते हैं, और अगर नहीं जानते तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के, प्लीज़ एंड तक बने रहिए हमारे साथ वीडियो के। छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ, जल्दी जल्दी बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। सॉलिड, लिक्विड और गैस जैसे कि तीन स्टेट के बारे में तो आप जानते होंगे, तो इनको मैं जल्दी जल्दी खत्म करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले स्टेट जिसे हम कहते हैं सॉलिड। सॉलिड में हमारे एटम जो है काफ़ी क्लोज पैक्ड होते हैं, काफ़ी कॉम्पैक्ट एक स्ट्रक्चर बना लेते हैं और वाइब्रेशन इनमें होती है काफ़ी धीरे या धीरे वाइब्रेशन जो भी है। और सॉलिड के एग्जांपल्स भी आप जानते हो यार, जैसे जिस मोबाइल में आप ये वीडियो देख रहे हो या जिस कंप्यूटर में देख रहे हो या आपके आसपास रखे टेबल या चेयर जो भी है सॉलिड है, तो ठीक है, सॉलिड में हमारे काफ़ी क्लोज आ जाते हैं एटम्स। दूसरी स्टेट आती है हमारी लिक्विड की। लिक्विड में एटम्स थोड़े दूर दूर हो जाते हैं और जिस भी आप बोतल वोतल जिसमें भी डालो उसका, जिस भी वेसल में आप इसे डालते हो उसका शेप ले लेता है और इसमें भी वाइब्रेशन थोड़ी सॉलिड के मुकाबले ज़्यादा होती है। फिर हम आते हैं अपनी थर्ड स्टेट ऑफ मैटर पे। थर्ड स्टेट ऑफ मैटर यानी गैस, यानी आप पानी को अगर उबाल दो तो भाप बन जाता है। भाप जो कि गैस है, जिस बर्तन में डालो उसका वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेता है और वाइब्रेशन लिक्विड के मुकाबले ज़्यादा होती है। और ये हमारे थर्ड स्टेट ऑफ मैटर। अब हम आते हैं मेन मुद्दे पे, जो है हमारा चौथा, पांचवा, छठा, सातवां स्टेट ऑफ मैटर। तो आते हैं हम चौथे स्टेट ऑफ मैटर। अगर आप जानते हैं तो हाँ, ये वही है plasma. Plasma fourth state of matter, plasma मिलके बना होता है। काफ़ी हाई टेम्परेचर, अगर गैस को आप और ज़्यादा गर्म कर दो तो एटम्स में से इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो आयन्स और इलेक्ट्रॉन जो कंपोजिशन बनता है उससे बनता है प्लाज्मा। और प्लाज्मा का सबसे बढ़िया एग्जाम्पल अगर आप देख रहे हो तो है वो है लाइटनिंग। लाइटनिंग जो बिजली कड़कती है तो काफ़ी ज़्यादा इसमें हाई टेम्परेचर होता है और ये इस प्लाज्मा का काफ़ी बढ़िया एग्जाम्पल है, जो इतना हाई टेम्परेचर होता है कि आप घर के गैस से सॉलिड और लिक्विड गैस यानी बर्फ़ जो सॉलिड है उसको लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हो गर्म करके, और लिक्विड को गर्म करके गैस में बना सकते हो, लेकिन आप गैस को प्लाज्मा में नहीं कन्वर्ट कर सकते हो अपने घर के इसमें। तो ये काफ़ी एक हाई टेम्परेचर है, काफ़ी हाई टेम्परेचर प्लाज्मा बनती है। और प्लाज्मा का एक और बढ़िया एग्जांपल है नॉर्दर्न लाइट्स, जो आपको पोस्ट पे दिखने को मिल जाती है। वो हरा हरा आसमान में दिखता है, जिसके फोटोग्राफर फोटो खींचने के लिए मरते हैं। तो वो भी प्लाज्मा जो सन से वेव्स आ रही हैं वो भी प्लाज्मा ही उनको कंसिडर करेंगे, तो वो भी एक बढ़िया एग्जांपल है। फिर अगली स्टेट आती है, वो होती है क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा, जो हमारी पांचवी स्टेट ऑफ मैटर है। पांचवी स्टेट ऑफ मैटर जो हमारी क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा है, इसको आप समझ लीजिए प्लाज्मा यानी गैस को जब हमने और ज़्यादा गर्म करा, यानी अगर हम इसको एक्सट्रीम हॉट करें, यानी एब्सोल्यूट हॉट, एब्सोल्यूट कोल्ड आपने सुना होगा, एब्सोल्यूट कोल्ड आपने जो टेम्परेचर सुना होगा जीरो डिग्री केल्विन, तो हम यहाँ पे बात करें एक्सट्रीम हॉट की। एक्सट्रीम हॉट यानी प्लैंक्स टेम्परेचर यानी टेन टू की power thirty two degree kelvin. तो ये होता है लगभग one million of one million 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 यानी पाँच हज़ार मिलियन केल्विन। तो इतना ज़्यादा टेम्परेचर जो आप प्रोवाइड नहीं कर सकते हो तो इतने पे बनता है हमारा क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा, जो एटॉमिक जो हमारी न्यूट्रॉन प्रोटॉन है, ये जो अपने सब एटॉमिक पार्टिकल्स हैं क्वार्क वगैरह इनमें टूट जाते हैं। अगर आप नहीं जानते सब एटॉमिक पार्टिकल्स क्वार्क वगैरह क्या होते हैं तो मेरी वीडियो है व्हाट इज़ इनसाइड एटम्स, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उसे देख सकते हैं। तो अभी हम बात करते हैं क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा की, जो कि ये काफ़ी हाई टेम्परेचर पे बनता है। और इसका बढ़िया एग्जाम्पल अगर आपको जानना है कि क्या है, तो अगर आपने बिग बैंग के बारे में सुना हो तो आप जानते होंगे जब बिग बैंग एक्सप्लोजन हुआ तो बिग बैंग एक्सप्लोजन के टाइम पे उस पहले सेकंड जब जैसे ही वो बिग बैंग हुआ, धमाका हुआ, जैसे ही वो हुआ तो उस पहले सेकंड जब हमारा यूनिवर्स जो था वो काफ़ी गर्म था, एकदम हॉट था, तो उस वक्त जो हमारे यूनिवर्स में जो मैटर था वो क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा की ही स्टेट में था, ऐसा कंसिडर करते हैं साइंटिस्ट, ऐसा मानते हैं। और क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा की स्टेट भी अगर आप समझ गए हो तो हम मूव करते हैं अगली स्टेट पे, और ये अगली स्टेट है बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। तो ये जो स्टेट है ये क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा का बिल्कुल ऑपोजिट है। कैसे? जैसे क्वार्क ग्लूऑन प्लाज्मा में हमने बात करी थी एकदम एक्सट्रीम हॉट की, तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एक्सट्रीम कोल्ड की। इसमें क्या होता है, आप अपने मैटर को एकदम वो ठंडा कर दो, सॉलिड सॉलिड जो है ना, सॉलिड को एकदम ठंडा कर दो। मतलब मैं बता रहा हूँ, जो सॉलिड आप समझ रहे होंगे, सॉलिड पे सबसे ज़्यादा क्लोज पैकिंग होती है ना, तो सबसे ज़्यादा क्लोज पैकिंग नहीं, उससे भी ज़्यादा हम ठंडा कर रहे हैं। मतलब जो आपका मैटर है उसको लो आप और ज़ीरो डिग्री केल्विन, जिसे हम एकदम ज़ीरो केल्विन जो आप टेम्परेचर मानते हैं एकदम ठंडा, वहाँ तक हालाँकि पॉसिबल नहीं है, पर उसके आसपास जितना भी साइंटिफिकली पॉसिबल है, एम आई टी में साइंटिस्ट कर चुके हैं एक्सपेरिमेंट लेबोरेटरी में। तो जैसे ही आप मैटर को इतना ठंडा कर देते हो तो वो अपनी एटम्स अपनी प्रॉपर्टीज़ छोड़ देते हैं, वेव नेचर पे आ जाते हैं और आइडेंटिफाई मैटर को करना हो जाता है मुश्किल। कैसे, मैं दिखाता हूँ आपको किस तरह से काम करता है। जैसे कि आप इस फोटो में देख रहे हैं, एट वेरी लो टेम्परेचर यानी low temperature the size of the waves become larger than the average distance between two atoms. अगर आपको साफ साफ नहीं uh, नीचे लिखा हुआ दिख रहा है तो माफ़ी चाहता हूँ। अगर आप जो स्पॉट्स आपको दिख रहे हैं इनको एटम्स मान लो, तो ये काफ़ी जैसे थोड़े चपटे से हो गए दिखे। मैं इसको अगर आपको एग्जांपल दूँ तो एक मिनट, हाँ एग्जाम्पल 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 इसका क्या होगा सोचना पड़ेगा। इसका एग्जाम्पल <clears throat> हाँ, जैसे आप रोटी होती है ना, रोटी जब बेलते हैं तो पहले गोल सा बनाते हैं, तो उसको आप एक गोल को समझ लीजिए एटम। तो जब हम उसे ठंडा करते हैं तो ठंडा करते करते बेचारा वो सिकुड़ जाता है, सिकुड़ने के बाद वेव नेचर पे आ जाता है, तो वो चपटा हो जाता है। यानी जैसे आप रोटी को बेलते हैं तो वो धीरे धीरे खुलना शुरू हो जाता है, मतलब एकदम पहले गोल सा था वो चौड़ा होना शुरू हो गया है, और जब से एकदम पक्के तरह से बेल देते हैं ना आप, तो वो एकदम रोटी का शेप ले लेते हैं, एकदम चपटा। तो उसी तरीके से जैसे आप यहाँ दिख रहे हैं, और वो वेव नेचर शो करता है, एकदम वेव जैसा। तो at very low temperature the size of waves become larger than the average distance between two atoms. और अब, अब आप ये समझ गए होंगे इसका मतलब क्या है। तो बिल्कुल वो चपटा सा हो जाता है, एकदम कॉम्प्लेक्स हो जाता है, आप आइडेंटिफाई सिंगल एटम को नहीं कर सकते, कर सकते और एटम्स अपनी पूरी तरह से प्रॉपर्टीज लूज कर देते हैं, अपनी क्वांटम नेचर जो भी है ख़त्म बिल्कुल, ठीक है। और ये स्टेट थी हमारी बोस आइंस्टाइन कंडेंसेट। और नई जो हमारी सातवीं स्टेट ऑफ मैटर है ये है डीजनरेट मैटर। डीजनरेट मैटर क्या है? डीजनरेट मैटर को आप ऐसा समझ लीजिए, डीजनरेट मैटर जो है जब हाईली प्रेशराइज कर देते हैं आप चीज़ों को तो एकदम कॉम्प्लेक्स हो जाता है, एकदम पास आ जाता है सॉलिड से भी ज़्यादा। इसका एक बढ़िया एग्जांपल है न्यूट्रॉन स्टार। इसका समझने के लिए आप ऐसा इमेजिन कीजिए, हम्म, जैसे आपके हाथ में एक एटम है, आपने एटम से इलेक्ट्रॉन निकाल के फेंक दिए। ऐसा इमेजिन कीजिए आप कि आपके हाथ में एटम है, आपने एटम से इलेक्ट्रॉन निकाल के फेंक दिए, बचा आपके पास सिर्फ न्यूक्लियस जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से बना है, जो कि काफ़ी डेंस होता है। और अगर आपने पढ़ा हो दसवीं क्लास में रदरफोर्ड मॉडल, तो रदरफोर्ड मॉडल में रदरफोर्ड ने खुद कहा था कि जो गोल्ड फॉइल एक्सपेरिमेंट था उसमें से कई जो पार्टिकल्स थे, अल्फा पार्टिकल्स, वो निकल गए थे, क्योंकि वो उसका कहना था कि मोस्ट ऑफ जो 90% एटम है वो खाली है, सिर्फ जो डेंस है वो है न्यूक्लियस, तो बाकी तो इलेक्ट्रॉन अगर हटा दे तो बचा ही क्या। तो जो इलेक्ट्रो एटम है वो काफ़ी खाली है, तो हमने इलेक्ट्रॉन तो निकाल दिया, तो बचा क्या सिर्फ हमारा डेंस पार्ट न्यूक्लियस। तो आप ऐसे न्यूक्लियस जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के पूरा एक, जैसे न्यूट्रॉन स्टार, जैसे न्यूट्रॉन स्टार की बात करें तो एक न्यूट्रॉन स्टार बना लो, तो उसकी डेंसिटी जो होगी वो इतनी ज़्यादा होगी कि यार आप उसका एक चम्मच निकालोगे तो वो काफ़ी बिलियन, मतलब बिलियन टाइम्स, बिलियन टन्स भारी होगा। तो इतना भारी कैसे हो गया? तो क्योंकि आपका जो मैटर बना है ऑर्डिनरी मैटर, जैसे आपका मोबाइल फ़ोन है, टेबल या चेयर जो भी है, तो ये एक एटम से मिलके बनी है और एटम जो है काफ़ी खोखला होता है, सिर्फ उसका मास जो होता है वो होता है उसके सेंटर पे, उसके न्यूक्लियस में। लेकिन हमने सिर्फ न्यूक्लियस को ही जोड़ के बनाया है तो काफ़ी डेंस हो जाता है। और एक न्यूट्रॉन स्टार अगर आप कंसिडर करें तो खुद में एक एटम की तरह काम करता है, क्योंकि वो न्यूक्लियस से ही तो मिलके बना है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलके बना है। आप ऐसा समझ लीजिए ना, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन से मिलके बना है तो वो एक पूरे एटम की तरह ही काम करता है। और इस तरह का ही हमारा होता है डिजनरेट मैटर। डिजनरेट मैटर जो कि काफ़ी हाईली कंप्रेस्ड और काफ़ी क्लोज हो चुका होता है, काफ़ी डेंसिटी बढ़ जाती है। तो ये होते हैं हमारे seven states of matter. अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक का बटन दबा दीजिए, इसको शेयर कीजिए। और अगर आप कुछ इसमें नहीं समझ में आया है या कोई क्वेश्चन है तो आप प्लीज़ कमेंट में पूछिए, मैं ज़रूर जवाब दूंगा। तीस पैंतीस तो सब्सक्राइबर हैं इस वक्त जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। आप कब देख रहे हैं इस वीडियो को मुझे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जब मैं मैंने वीडियो बनाई तो अभी मेरे पैंतीस या छत्तीस सब्सक्राइबर्स हैं। और इनका तो रिप्लाई कैसे है, छत्तीस रिप्लाई नहीं दे सकता क्या मैं, कैसी बात कर दी यार, छत्तीस रिप्लाई तो दे सकता हूँ। तो प्लीज़ आप क्वेश्चन पूछिए नीचे, मैं जवाब दूंगा। अगर आप चाहते हैं किसी और टॉपिक पे कि मैं वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ कमेंट में वो टॉपिक लिखिए, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। हमारे इस वीडियो को कीजिए लाइक, कीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब। कम चैनल कम कम सब्सक्राइबर है लेकिन वीडियो तो आपको पसंद आई।
प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए यार, मज़ेदार वीडियो और बना के लाते रहेंगे। अभी अभी हमने यूट्यूब <coughs> अभी तो यार इतना मतलब नहीं हो पाया तो एडिटिंग वगैरह मैं ज़्यादा नहीं करता हूँ, सिर्फ स्लाइड की तरह आपको दिखा रहा हूँ। तो आगे अगर चैनल ग्रो करता रहेगा तो मैं आपको जैसे बाकी बड़े बड़े चैनल्स पे दिखाते हैं ना, बिल्कुल वैसा स्लाइड एडिटिंग और पीछे बैकग्राउंड थ्री डी सब कुछ दिखाऊंगा। प्लीज़ धन्यवाद, बाय बाय, और सब्सक्राइब करना ना भूलें।